हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग फिर से आ गए हैं अपना tense लेके। आज हम लोग का tense है future perfect tense, जो कि हमारा कंप्लीट होने वाले हैं सारे tense. लगभग हमारे तीन tense तीन tense और बचे हैं, बाकी के tense हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं। और आशा करती हूँ आप लोगों ने उन tense को बढ़िया से देख के बढ़िया सीखा होगा। तो हम लोग इस tense को भी आज कंप्लीट करते हैं। Then तीन tense मैं आपका बहुत जल्द कंप्लीट करा दूँगी, ताकि आप इसको जल्द से जल्द सीख के जल्द से जल्द english सीख लें। पहले सॉरी मैं लेट हो गई कुछ दिन। एंड सेकेंड चीज़, जो नए आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, ताकि आपको इससे रिलेटेड dailyeducation चैनल में आपको एजुकेशन से रिलेटेड सारी चीज़ें टाइम पे मिले एंड डिफरेंट चीज़ें एंड जानकारी वाली चीज़ें आपको बहुत जल्दी प्राप्त हो। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं हम लोग। Tense हमारा है future perfect tense एंड इसकी जो पहचान होती है, जैसे हम कहीं भी बातचीत करेंगे या कहीं भी कुछ भी लिखा होगा तो उसकी जो पहचान होगी, चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, आ होगा, ई होगी, ए होंगे, लिया होगा, दिया होगा, किया होगा, ठीक है। तो जो हमारे Perfect के जो tense है उसमें लास्ट का ही चेंज होता है, जैसे था थी में चेंज हो गया, होंगे में हो गया, ठीक है, इस तरीके से चीज़ें होती हैं। तो आप कहीं भी देखिएगा कि जहाँ चुका होगा, चुकी होंगे या आ दिया लिया ऐसे कुछ सिस्टम दिखे तो आप तुरंत पहचान जाइएगा कि यही है future perfect tense. तो तुरंत जैसे आप पहचान जाएंगे वैसे आपको बनाने में या उसकी english बोलने या समझने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो हम लोग ने इसकी पहचान देख ली। और सेकेंड चीज़ हम लोग इसका जो है फॉर्मूला देखते हैं। इसका जो फॉर्मूला है, जैसे हमेशा की तरह इसमें भी वैसे ही फॉर्मूला यूज होगा, लेकिन जो चेंज है वो मैं आपको दिखाऊंगी। सब्जेक्ट प्लस विल शैल, ठीक है, विल या शैल। दो मैंने आपको पिछली video में बताया था कि विल और शैल, ठीक है। शैल में क्या है कि मैं आपको शैल के बारे में भी बता दूंगी। पहले हम लोग इसका फॉर्मूला देखते हैं कि सब्जेक्ट प्लस विल या शैल और इसके साथ हैव लगेगा प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो Perfect के सारे tense में हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज होगी, चाहे वो हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो, नेगेटिव सेंटेंस हो या पॉजिटिव सेंटेंस हो, ठीक है। तो सब्जेक्ट प्लस विल या shall plus not have verb की थर्ड फॉर्म, ये हमारा नेगेटिव सेंटेंस हो गया। हमेशा की तरह तीसरे नंबर पे हमेशा नॉट लगेगा, ठीक है। तो ये रूल्स आप हमेशा याद रखिएगा, पूरी लाइफ टाइम में कहा आएगा कि नॉट कहाँ लगता है। ये हम बिगिनर के लिए बता रहे हैं, जिनको पता है तो बहुत अच्छी बात है। और इसकी अगर हम पहचान बता दें कि विल और शैल के बारे में हमको बताएं, तो जो विल है हमारा, विल हैव, ये हर एक के साथ लगेगा, ठीक है, चाहे वो हमारा सिंगुलर हो चाहे वो प्लूरल हो। जैसे he she name it they you, किसी के साथ भी हमारे विल हैव लगेगा। लेकिन शैल हैव क्या है कि ये हमेशा से शैल है यूज होया है, होते आया है, लेकिन अब क्या है शैल हैव जो है हमारा बहुत कम, शैल की जो मात्रा है बहुत कम है हो गई है, लेकिन फिर भी हम लोग इसका यूज करेंगे क्योंकि कहीं भी आ जाए तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं विल हर जगह यूज होगा, चाहे आप शैल के शैल नहीं यूज करना चाहते तो विल आप हर जगह यूज कर सकते हैं, ओके। तो चलिए हम आप लोग इस, इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल में हमको ये समझ में आएगा कि फॉर्मूले के साथ कैसे यूज़ हुआ है और चुका हुई, चुका है, चुके जो भी चीज़ें आपकी हैं वो कैसे पहचान में आएगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। हमारा ये एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल हमारा है कि वह जा चुका होगा। तो ठीक है, तो ही विल हैव गॉन. यहाँ पे हम विल और शैल का यूज देखें कैसे हुआ है, चुका होगा, ठीक है। तो ही वह को ही बोलते हैं, चुका होगा को विल हैव, और थर्ड फॉर्म हमेशा जाने की गो गॉन होती है, ठीक है, थर्ड फॉर्म। एंड सेकेंड चीज़, he will not have gone. हमने आपको हमेशा बताया कि जो नॉट है वो हमेशा थर्ड नंबर पे लगता है, तो he will not have gone. अगर है विल हैव के बीच में नॉट रहेगा, अगर ना हम इसके बाद नहीं नॉट कर सकते क्योंकि नॉट का रूल यही है कि हमेशा तीसरे नंबर पे नॉट होगा, ठीक है। तो ये ईजी था, ये आपको समझ में आ गया है। एंड सेकेंड चीज़, बिहू सो गया होगा, ठीक है, तो बिहू विल हैव स्लेप्ट. सोने की जो हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है स्लेप्ट होती है, ठीक है, इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा। सेकेंड चीज़, अगर हम नॉट को यूज करेंगे तो विल नॉट हैव स्लेप्ट, लेकिन अगर इंट्रोगेटिव बनाना है तो विल हमारा जो है यहाँ पे पहले आ जाएगा, ठीक है। तो will Vihu not have slept या will Vihu have slept, क्या विहू सो गया होगा, क्या विहू नहीं सोया होगा, इस तरीके से। सेकेंड चीज़ हमने पूछ लिया होगा, वी शैल हैव आस्क्ड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने शैल का यूज किया है कि आई और वी के साथ हमेशा शैल लगता है, ठीक है, इन दोनों के साथ ले, और हाँ अब लेकिन आप इसके साथ भी विल लगा सकते हो, बट जो पहले से चला आ रहा है वही हम लोग यूज करेंगे ताकि आप कहीं भी आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। हमने पूछ लिया होगा वी शैल हैव आस्क्ड, ये एग्जाम्पल हो गया हमारा। और अगर इंट्रोगेटिव बनाना है तो शैल वी हैव आस्क्ड, और अगर नेगेटिव में इंट्रोगेटिव बनाना है तो shall we not have asked, और अगर नॉर्मल नेगेटिव बनाना है तो we shall not have asked. तो हमेशा यही रूल रहा है कि जो नॉट है हमारा वो तीसरे नंबर पे ही लगेगा। ये इजी है, ये बहुत इजी तरीके से समझा दिया। अगर एक बार आप समझ के करते हो तो ये ज़िंदगी भर याद रहेगा। बहुत ही इजी है, बहुत ईजी है, एक बार बस माइंड लगाना है। रट्टा मारेंगे आप तो नहीं आएगा, और रट्टा मारने वाले इसमें कुछ है ही नहीं। मैं इतनी ईजी तरीके से आपको बता दी हूँ कि एक बार अगर ध्यान से पढ़ लिए, एग्जाम्पल मैंने बता दिया है। देखिए ये एग्जाम्पल हो गया, ये हमारे ये फॉर्मूला हो गया, ठीक है। फॉर्मूला बहुत ईजी है, बस फॉर्मूला याद रखना है, अदरवाइज आपको सारी चीज़ें पता चलेंगी। फॉर्मूला के साथ साथ ये हमारा पहचान हो गई, आपको पहचान भी याद रखिए कि चुका होगा, ये हमारी पहचान हो गई, ठीक है। तो आप ये पहचान याद रखिएगा, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, आपको लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे आपकी कैसे होगा। टेंस समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं हर वीडियो में आपको बताती आई हूँ कि टेंस से ही आपकी समझ लीजिए फोर्टी या फिफ्टी परसेंट इंग्लिश आना कंप्लीट हो जाए, क्योंकि आप इससे पहचानना भी समझ जाएंगे, पढ़ना पढ़ के आप ये भी समझ जाएंगे कि ये क्या कह रहा है, किस प्रेजेंट की बात बोल रहा है, किस तरीके से बात बोल रहा है। आप बोलना भी सीख जाएंगे बहुत ईजी तरीके से, लिखना भी सीख जाएंगे। अगर आपको कोई भी एग्ज़ाम होता है, अगर आपको बोलता है हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करना है, तो आप बहुत ही ईजिली तरीके से करना चालू कर देंगे अगर आपके tense मजबूत होगा, ठीक है। तो tense के साथ साथ आपके वॉवल्स और क्या कहते हैं मीनिंग्स, ये सब भी थोड़ी आनी चाहिए, तो वो मैं आपको शॉर्ट्स भी, भी वीडियो बताती रहूँगी। तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग होमवर्क देखते हैं कि जो भी होमवर्क है आप लोग उसको ज़रूर करिए, क्योंकि ऐसा करने से ये हम पूरी तरीके से सीख जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा होमवर्क हो गया, ठीक है। ये होमवर्क है, इसमें हमने पहला लिखा है मेहमान जा चुके होंगे, उसने पढ़ लिया होगा, सचिन ने मैच नहीं खेला होगा, माताजी खाना पका चुकी होंगी, वह गिर चुका होगा, रेल दिल्ली से जा चुकी होगी, मरीज मर चुका होगा, वैज्ञानिक चांद पर पहुंच चुके होंगे, मिशन चंद्रयान थ्री चंद्रमा पर उतर चुका होगा। तो इस तरीके की जो सेंटेंस है आप english में बना सकते हो। देखिए ये जो लाइन है ये ट्रेंड में चल रही है, आप इसको बनाइए, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ मैंने इसके साथ साथ आपको ये था फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म भी दे रखा है ताकि आप लोग इसको learn करें और किस तरीके से यूज होगा वो सारी चीज़ें आपको बताई है। तो ये आपको लास्ट वाला यूज करना है, इसमें मैं आपको ये भी बता दे रही हूँ, थर्ड फॉर्म वाली लास्ट वाली होती है, ये बिगिनर के लिए मान लीजिए उनको नहीं पता हो तो उनके लिए मैं बता दे रही हूँ, ओके। तो आप प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा and thank you so much.